Friends, heart chakra, okay. और सबसे पहले हार्ट चक्रा क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि मैं बात करने जा रही हूँ एक मुद्रा की जिसे हम लोटस मुद्रा कहते हैं, ओके। इस मुद्रा का इस्तेमाल हम अपने Self love के लिए और अपने यस रिलेशनशिप्स के लिए, दोनों के लिए इस्तेमाल करेंगे, अपने जॉब्स के लिए भी, हर wish के लिए बेसिकली, ओके। कैसे होगा ये हर wish के लिए इस्तेमाल और क्यों हम इसको इस्तेमाल करने वाले हैं? सबसे पहली बात, जैसे ही हम इस मुद्रा में आते हैं, इस मुद्रा को एक्टिवेट करते हैं या रोज़ाना इसकी प्रैक्टिस करना शुरू करते हैं, हमारा हार्ट चक्रा बैलेंस होता है, एक्टिवेट होता है, ऑल राइट। और क्योंकि हम यही मानते हैं कि हमारे दिल से, मन से जो चीज़ें निकलती हैं पॉजिटिवली, वो मैनिफेस्ट होती ही होती हैं, ठीक है। सबसे पहली बात सुन लीजिए, इस कमल के फूल से कुछ हमें सीखने को भी मिलता है। वो क्या कि ये उगता कहाँ पे है? कहीं पे भी, ओके। कीचड़ में भी उग जाता है, जहाँ पे बिल्कुल कालीमा है वहाँ पे खूबसूरत सा कमल उगता है। कमल आपने बहुत से देवी देवताओं का आसन देखा होगा जो इसमें विराजमान है, ठीक है। कमल आ, सूरज की रोशनी हो तो भी ना हो तो भी उगेगा ही उगेगा। मतलब सिर्फ इतना है कि ये जो लोटस हम जब खिलाते हैं तो असल में ये ज़िंदगी की वो चीज़ हमें सिखाता है, दिखाता है कि कितनी भी परेशानी क्यों ना हो, कितनी भी मुश्किल क्यों ना हो, पर खुशियाँ ज़रूर आएंगी, खुशियाँ ज़रूर मिलेंगी। आपके ऊपर है कि आप कितने पॉजिटिविटी के साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ते हो, ऑल राइट। अच्छा, अब इस लोटस सूत्रा को, इस लोटस मुद्रा को आप कैसे यूज़ करोगे? सिंपल सा, सबसे पहले एक चीज़ ध्यान रखिए, हार्ट चक्रा का जो आपने अगर सिंबल देखा होगा तो उसमें आपको बारह अगेन ये लोटस कमल के पत्ते मिलेंगे बाहरी सतह पे बने हुए, अंदर आपको एक ट्रायंगल मिलेगा, ओके, जो एक स्टार का रूप ले लेता है क्योंकि दो ट्रायंगल एक साथ है, जो दर्शाता है शिव और शक्ति के एक जगह एकत्रित होने की एनर्जीज को, राइट। सो ये बन जाता है काफ़ी पावरफुल। अब यहाँ पे हम इस लोटस मुद्रा में कैसे करेंगे? सबसे पहले जब हम प्यार का नाम लेते हैं, जब हम इस अफेक्शन का नाम लेते हैं, बेसिकली यूनिवर्स सबसे ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी पे अगर किसी एक इमोशन पे वाइब्रेट करता है तो वो है हमारी love वाली फीलिंग, वो है हमारा प्यार। प्रेम ही एक ऐसी भाषा है जो हर जीव जंतु को, वृक्ष को, पौधे को, हर इंसान को, ब्रह्मांड की हर एक ऊर्जा को अगर कोई अपनी तरफ खींचता है तो वो सबसे पहले प्रेम है, ओके। और जब हम प्रेम की बात करते हैं, love की बात करते हैं, तो सबसे पहला love हमारा खुद से आता है, Self love, ओके एंड इसके बाद ऑब्वियसली हमारा प्रेम बहुत सी चीज़ों से है अलग अलग हमारे खुद के पर्सन से है, हमारी इच्छाओं से है, Wishes से है। ओके सो फिर उन सब चीज़ों की बारी आ जाती है। अब आप लोग क्या करोगे, रोज़ाना सुबह उठ करके एक छोटा सा सर्कल बनाइए एक पेज के ऊपर। ओके आप ये एक बार बना के रख सकते हैं। इस सर्कल को ये पेज के ऊपर जो बनाना है ये बार बार बनाने की ज़रूरत नहीं है। एक सर्कल आप ग्रीन कलर का इस्तेमाल करेंगे, ग्रीन कलर से एक सर्कल बनाएं, उसके बाहरी सतह पे आप कमल के पत्तों जैसा कुछ आकार बनाते चले जाएं। बारह पत्ते बनाने हैं आपको। अंदर आप दो ट्रायंगल्स बनाएंगे, ओके, जैसे कि आपको यहाँ सिंबल में दिख रहा है, स्टार बन जाएगा ये, ये शिव और शक्ति को दर्शाएगा। अब इसके अंदर आप असल में अभी यहाँ पे किस चीज़ के लिए लोटस की ये मुद्रा बना रहे हो उससे रिलेटेड एक वर्ड लिख सकते हो। सपोज आप सिर्फ आज अपने लिए कर रहे हो तो अपना नाम लिख सकते हो ट्रायंगल के बीच में। आपको ऐसा लगता है कि आज आप ये मुद्रा अपने स्पेसिफिक पर्सन के लिए कर रहे हो तो फिर आप उनका नाम लिख सकते हो इस ट्रायंगल के बीच में। तो फिर ऑब्वियसली आपको दूसरा पेपर बनाना होगा, ठीक है। अगर आपको लगता है कि किसी पर्टिकुलर wish की ज़रूरत है और उसके लिए हमें ये मुद्रा यूज़ करना है, इस एनर्जी को उसके लिए यूज़ करना है, तो वो wish से रिलेटेड सिर्फ एक शब्द लिखो, बहुत है। ओके, अगर आप कुछ ना भी लिखो और सिर्फ ये जो आकार आपने बनाया है इसको आप लेके बैठते हो तो भी आप मेडिटेट कर सकते हो, ठीक है। अब करना क्या है, सुबह जैसे ही आप उठते हो या रात में सोने के टाइम पे भी, दो टाइम पे कर आप कर सकते हो इसको। आप आराम से बैठो सीधे बिल्कुल, ओके, अपने हाथों को ऐसे जॉइन करो। ये पेपर जिस पे आपने ये आकार बनाया है वो पेपर आप अपने हाथों के बीच में रख लो, ठीक है। यहाँ पे रख के आप अपने हाथों को बंद करो, हाथ लेके आओ हार्ट के पास यहाँ पे, और ला करके फिर आप इसको धीरे से, जैसे लोटस होता है, जैसे कमल खिलता है, वैसे ही आप इसको खिलाओगे। ओके, सो ये थंब एंड ये जो लिटिल फिंगर है ये दोनों जॉइन रहेंगे लाइक this, ठीक है। और इसको आप ओपन करते जाओगे, खिला दोगे, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा। खिला के ये आपके हार्ट चक्रा के पास रहेगा। जो पेपर आपने इसके बीच में रखा है वो अपने आप ही इसके बीच में आ जाएगा, ठीक है। सो ये थोड़ी देर ऐसे रहेगा, आंखें करोगे बंद, जिस चीज़ का भी नाम लिखा है आपने, अगर आपने खुद का नाम लिखा है तो आप अपने आप को विजुअलाइज करोगे एज if आप अभी उस कमल के समान खिल चुके हो और इस कमल में आप खुद हो, ओके, पूरे प्रेम से भरे हुए, प्यार से भरे हुए, ठीक है, स्माइल करते हुए, इस तरह की कुछ विजुअलाइजेशन क्रिएट करोगे। ये कितनी देर तक आपको मुद्रा रखनी है? असल में होता क्या है, जब हम ऐसे करते हैं ना, थोड़ा सा स्प्रेन पड़ता है ये वाली जगह पे, आपको थोड़ा खिंचाव सा महसूस होगा उंगलियों के पीछे की तरफ। फिर आप क्या करोगे, इस मुद्रा को वापस से क्लोज करके फिर से बैठोगे, फिर थोड़ी देर में इसको वापस से आप खिलाने की कोशिश करोगे। तो बार बार इस तरह से जब हम करते हैं ना, तो ये चीज़ जब जैसे ही लोटस खिलता है, हमारे मन में ये भाव आ जाता है कि हम किसी परेशानी से, मुश्किल से बाहर निकल रहे हैं, प्रेम से अपने आप को भर रहे हैं, अपनी जो भी इंटेंशन है पर्टिकुलर wish को लेकर के कि वो मिल गई है या मिल रही है, वो चीज़ आपकी आत्मा तक आपके मन में बस जाती है और मन की हर बात सच हो जाती है फिर। ओके, सो इसकी पावर्स बहुत हाई है। तो रोज़ सुबह बैठें, आप अपने हाथों को इस तरह से क्लोज़ करें, अपना पेपर इसके बीच में रखें, इसके बाद इसे ओपन करें, थोड़ी देर के लिए सोचें कि वो चीज़ आपको मिल गई है, बिल्कुल ब्लेस्ड हो आप। फिर इसको बंद करें, फिर से अपने इस कमल को खिलाएं। कितनी बार ये प्रक्रिया आपको करनी है, तो आप जितनी बार आप, जितनी देर तक आप मेडिटेट करना चाहते हो, कोई काउंट्स में रखने की ज़रूरत नहीं है। जब आप ये कर रहे हो, आपको धीरे-धीरे खुद को भी बहुत हीलिंग इफ़ेक्ट मिलेगी। ओके, खुद भी आप काफ़ी शांत फील हो गया अगर आप बड़े परेशान थे। कभी-कभी होता है लोग लिखते हैं मैम बहुत टेंशन में हैं हम, बहुत एकदम से कुछ समझ नहीं आ रहा। उस टाइम पे खुद को हील करने के लिए आराम से एक जगह बैठो, अपनी ये मुद्रा बनाओ। इस ट्रायंगल के बीच में जो पेपर बोला है उसमें अपना नाम लिखो, उसको हाथों के बीच में रखो एंड बार-बार इस तरह से अपनी मुद्रा बना करके थोड़ी देर बैठो, अपने को फोकस करो, अपने आप को हील कर रहे हो आप, थोड़ी देर में ही आप बहुत रिलीफ फील करोगे। ओके, सो ये एक लोटस मुद्रा बहुत इफेक्टिव है, आप लोगों को अपनी Life में ज़रूर से लेके आना चाहिए। रोज़ाना आप, आप कर सकते हो इसको, इसमें किसी चीज़ का रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ठीक है। आप अगर चाहो तो हार्ट चक्रा का जो एक मंत्र है यम, उसको भी आप जाप कर सकते हो। आप चाहो तो जिस टाइम पे आपने ये मुद्रा बनाई उसी टाइम पे आप यम इस तरह से करके जाप कर सकते हो। लंबा सा खींचना है यम। मेरी एक सेवन चक्रा की मेडिटेशन की वीडियो है जिसमें मैंने हर चक्रा के लिए एक जो भी निर्धारित उसके ट्यून्स हैं वो सारे मैंने उसमें बोले हुए हैं। आप चाहें तो उसको यूज़ करके सेवन चक्रा मेडिटेशन भी कर सकते हैं। ओके, बट अगर मुझे ये लगता है हमारे पूरे जितने भी सेवन चक्रास हैं, एट चक्रास हैं, जितने भी चक्रास हैं, उन सारे चक्रास में सबसे इम्पॉर्टेंट अगर कुछ है तो हार्ट चक्रा। क्योंकि हम कहते हैं ना मन चंगा तो कठौती में गंगा, सिंपल सी बात है। अगर मेरा मन प्रसन्न है तो मैं बिल्कुल खुश रहूँगी। कोई कहीं अगर बॉडी में थोड़ा बहुत पेन भी है तो वो भी पता नहीं चलेगा कब ख़त्म हो गया। ओके, क्योंकि मैं अंदर मैं खुश हूँ, मैं मन से बहुत खुश हूँ। ऑल राइट, सो इसलिए प्लीज़ अपने अपने हार्ट चक्रा को हमेशा स्ट्रेंथ दीजिए, ये मुद्रा हमेशा बनाइए ताकि मन से आप स्ट्रांग रहो और किसी भी परेशानी से कोई भी स्थिति में आप हमेशा खिले रहो। ठीक है, so that's all guys, thank you so much and God bless you all.